कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ कि अ सलाम अलेकूं अ उर्दू वार्ड नियूज के साथ राश्य स्थान आज यहां पे हम लोग पाकिसान हाउस में यहां पे बैठें और थोड़े लोग आ जाएं फिर इंशाहला हम शुरू करते हैं यहां पर अपिस अब के पास काफी अपडेट्स अ कुछ बाते भी करनी है कुंश्वारी वी पहरू है कि क्यों यहां कर रही है तो दररा बता दियेका वास तो देख लेते हैं यौमे पाकिस्तान है और तूमाम पाकिस्तानियों को जहांपे भी है, सबको यौमे अज़ादी बहुतुर मुबारिक ओ बड़े सालत त्रीके से यौमे पाकिस्तान मनाया गया, उसके अलावा काफी अपडेट्स हैं, एक अफसोसनाक खबर भी चैना जपान के हावाले से, प और एक प्लेटफर्म होना बड़ा लाजमी है जिसके तहट जो है जो जहां पे भी पाकिस्तानी है उनके साथ राप्ता रहना और उनकी जुरुरियात को पूरा करना एक हम लोगों का फर्ज है तो इसलिए जो लोग एक्टिव हैं तो मैंने सोचा कि आज हाफिश हम साथ के सा इमदाद फराम की जाए और उसके बाद जो एक हमारी दूसरी आप्शन है वो यह है कि हो सकता है कि पाकिस्तान में इस वेंटिलेटर्स की बहुत कमी है और हमारे यहां पे कई लोग है जो मेडिकल का क्काम करते हैं हाफिश हाब ने भी उस पर तैकी की है मैं भी सोच रहों कि यहां से अगर हमारे पास अच्छी आस्टी फ doable जाती थह तो हम आइंदा के लिए पाकिस्तان के लिए जो है यहां से वेंटिलेटर्स जो है यह यहां से पाकिस्तान को डिनेट करें हाफि़ सबसे पहले हाँ आज का जो अफसोसनाग हुए अब को टेलिफून आए उसके म मार्च है और तईस मार्च आपको पता है करोना की वज़ासे कहना मैं हमोशी से गुजर गया है और यह तईस मार्च का मतलब ये है के अपने दिनों को कौ मिजनों को याद रखना और आइंदा जो लाह मामिल है उसका त्यार करना پاکستانی جو بھی قومے ہوتی ہیں अपने दिनों को जिनों को याद रखती है, तो आज एक अफसोसनाख वाकिछा हुă ہے पक whatsब हैं और अजो है तो हूरी का और सिंदाइ के लाके में उसको हारू स्पीटल में है, तो उसका मेन मसला ये था पांच से दिन से, उसको किसी go पता नहीं بات نہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں لیکن جب آج پاکستانی کو دیکھا ہے پریشان اس کو دیکھا ہے تو اس کے بعد ہمیں مجھے بھی اور سب کو آپ سب کو بھی سارے صبح کے لیے کے شام تک ابھی فون لگا رہے ہیں پریشانی ہوئی ہے دوسرا وہ وہ لڑکا جو ہے لوگ ابھی پوچھ رہے تھے وہ ہے تو اس کی نشانٹی پاکستانی اور پاکستانی نشانٹی پہ اس نے ویزا لیا ہوا ہے لیکن اس کی نشانٹی ایک دوسرے ملک کی بھی نشانٹی ہے جس کی وجہ سے پاکستان بیسی کو میرے حال سے نہیں پتہ لگا تو برحال وہ اس وقت آپ جپان میں یہ پہلا کیس ہے اور آپ سب کو اتیاد کرنی ہے وہ اس کو مدے نظر رکھتے ہو اور میں نے پہلے بھی کہا تھا ہم سب نے اب پاکستانی بن کے ابھی جو سسلے آپ نے دیکھا ہے جپان اپنے ملک کو بچا رہا ہے امریکہ اپنے ملک کو بچا رہا ہے فرانس اور ملک اپنے آپ کو بچا رہا ہے آپ کو اب دیکھ رہے ہیں آپ کہ ہمیں بھی اب شرب پاکستانی بننا ہے اور اپنے پاکستان کو اور پاکستانیوں کو بچانا ہے تو ہم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آپ اس میں اور آج جو کیس بھی آگیا ہے یہ آپ کے سامنے ہے تو اس کے کیس کو دیکھتے ہوئے مدے نظر رکھتے ہوئے ہم نے تیاد بھی کرنی ہیں آپ اس میں کیونکہ ایک مسئلہ ایک میرے کلے کا نہیں ہے میں گھر جاؤں گا فیملی فیملی میں اس میں اگر آ جاتی ہے کرونا میں تو وہ بھی प्रयशान, मैं भी प्रयशान, और पाकिस्तान उन्हें जो फैमिली वह भी प्रयशान होगी, इसलिए हमें इत्याद करीए है, इसके साथ सथ हमνे एक فİ austerा किया है, कि पाकिस्तान को अगर रहा जो कम्यूटी रहती है सबसे पहले तो यह है community. इनको कोई परेशानी होती है तो हम सारे मिलके कोई ऐसा लाह अमल तियार करें. किसी टाम भी किसे को परेशानी होती है तो फोरन हम उस पर action ले सकें. और इसी तरह जब पाकिस्तान में इस वक्त हलात हराब हैं और ये अभी इनों ने भी बताया राशित भाई ने तो निशालला हम पाकिस्तान में भी फोरन उनको चाहिए इस वक्त वैनिटी लेटर तो वो भी बेजते हैं इन्शालला आपके तामन से और दीगर भी जो कम्यूनिटी को जाम मसाइल हैं जिस तरह अभी पी आईवी बंद है तो एक कफ़ता पहले एक पाकिस्तानी के वफात हुई तो एक जैपनिज हमें मिल गये जो इससे पहले डेट सो मान लगता था और वो राहाली रखने के लिए भी बीच तीस मान ले थे ने जिए जो पाकिस्तानी तक दसलाग रुब मनता है तो अब तो ही उस बंडे ने के नाम में, बीज लाग के क्रीब बनता है याँ कि वैसे आप वैसे रखें तो दो-तीन दिने दीने मिलें पैसे ले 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 तो वो बंदा जैपनिस कूंपटी मिली है, वो भी, सबको इनको मैं दे दूंगा, वो लिख देंगे यहां पे, वो अगर कैसा हुदान हास साल लाह साब को से तांद रूसी देख लेकि ऐसा मसला है तो वह उन्हें हमें हाफ प्राइज में सैविंटी मान में लेके जा सकता है पाकिस्तान में अगर प्राइज चल जाती है तो वह यहां आप से किना में प्राइज एरपूर्ट तक वह अपने किसी भी जगह से एरपूर्ट तक भी असान थोड़े से पैसों में वो कर देगा तो वह भी मैं इनको बता दूँगा वो भी आप साथ शीर कर देगा हमारे काफी लोग हैं जो पाकिस्तान से यहां पर आएवें विजिट के लिए वो उनका भी कोई मसला है लेकिन इमिग्रेशन ने जो है वो यहां पर एक मीने की छूट दी है सबको और एक मीने यानिक उनका आटोमेटिक एक्स्टेंज को इमिग्रेशन जाने की जरूरत न का ज्यादा विज़ा दी है अचा अर्बंदे जिसके पास विज़ट विज़ा है उसको एक तफ़ा लाजबी जाना पड़ेगा उसके बाद वहागा की आएगी उस जिस जगह पर रहा होगा कुछ हमारे पाकिस्तानी भी हैं जो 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 पाकिस्तान गएवे हैं एक दो में फून आया कि उनमें से एक दो बंदों की यानि के वहां पर यानि कुछ अर्से के लिए कहते लेकिन वो लंबे फस गया उनके विज़े भी यो बिल्कुल अभी एक दो दिन में या दो हफते में खतम होने वाले हैं तो उनको लाजबी सुबा भी इमिग्रेशन से बात दिय है तो उन्होंने काया कि इनको लाजबी यहां आना पड़ेगा यहां आएंगे तो उसके बाद हम उनको स्टेंशन देंगे जो भी अगाकी बेजेंगे मिरहाला आज एक बंदे वो अगाकी दी है उन्हें के तुझे अगाकी आएगी इसी तरह वो पाकिस्तान में भी इमब लाजबी वड़े शहर हैं वहां पर जो जो पाकिस्तानी है उन मेंसे एक एक ऐक ऐक फर्क को उसपर शामिल करेंगे जाधा लोग शामिल ने करेंगे। उनकर सिर्व काम यह होगा कि पाकिस्तानी है उनकी आगई जो है वू देते रहें वहां के अ mineral के मतारी बितते ह agreement है और साल के तौर पर अभी शिंदाई में जो वाकिय हुआ वो पांच दिन से जो है वो बंदा वहां पे हॉस्पिटल में था किसी को पता ही था राप्ता नहीं था तो वो तो शुकर है कि वो जिस शहर से हाफिस वाब है उसी शहर से वो ताल लगता तो उनके घरवालों ने ने से दो जब जाके पता लगा कि वो बंदा जो है वो हॉस्पिटल में है तो इसलिए कोशिच यह करें कि अपने राप्ते काई हुआ रखे मेरा मतलब ही यह कि टेलिफून ही राप्ते रखे क्योंकि करोना की विए से आप हजूम नहीं कर सकते हैं मिल नीं सकते तो इसलिए हर त पत्वीर जो जिस तरह गॉर्मेंट कह रही है उस तरह करना बड़ा लाजमी है लोग जुम्हे के इस तुमा में जा रहे हैं महावी बड़ी बहुत जानी कि जैसे आपने देखे हैं कि आउक्शन में जाते हुए अपने हाद दोआ रहे हैं एक बंदे को तो इसलिए मस्जिद लाइब नहीं देखते हैं तो उन्हें बताएं कि इस वक्त जापन में पाकिस्तादी कम्यूनिटी की जरूरत है इस वक्त हमने यह जो हाफिस्ट शाम साब का ओफिस है जीसे पाकिस्टान हॉज्स हमने यहां पे केम्प गया यह नहीं कर दिया है हमारा यह सपॉर्ट होगा यहीं से सारे काम होंगे यहीं पर यानि कि हम लोग कोशिश करेंगे जो भी जिसकी कोई हैल्प हो सके मैं अपना नमबर भी देटूंगा हाफिश आप भी नमबर इसमें लिख देंगे ताकि आप फौरी राप्ता कर सकें लोग बास दफ़ा शकायद करते हैं कि एमबैसी जो ह आपको बाते हैं इसका मकसद यह नहीं होता कि हम आपको अपना आप दिखा रहे हैं इसका मतलब यह होता है कि जब हमारे से हाथ से ज्यादा हो जाता है जिस तरह अक्सर यह एमिगेशन में बंदे होते हैं अब उनको जब निकालना किसी टाम दो तीन कठे होते हैं तो जब हम लाइव उन लोगों के लिए लगते हैं जो दर्दे दिल रखते हैं जो वाके सोचते हैं कि यार ये कुछ ना कुछ तो कर रहे हैं तो उसके लिए वो सास करते हुए हमारे हम उन लोगों को दिखाना चाते हैं कि हमारी मदद करें और अलहमदल्ला पिशले दिनों एक बंदा दो बंदे छुटे हैं इमिगेशन से तो उसमें से कामरान साब है मेरा इन से इतना तल्लक नहीं है लेकिन उन्हों ने मुझे फून किया कि एक बंदा मेरी तरफ से छड़ा है हम उन लोगों को जगाना चाते हैं जो वाकरी काम करना च करूं तीसे का भी दिल करेंगा ये काम करूं तो उन लोगों को हम दिखाना चाते हैं जो लोग मदद करना चाते हैं और साथ मिलकर काम करना चाते हैं और हम पाकिस्तानी हमने ये सोचना है कि अब ये स्यासी पार्टी या पंजाबी सिंदी पठान ये हम सब कुछ खतम करना हमने हमने मिल कि पका तकाज़ यही है हमें जो हंसे हर चीज़ को बाले ताग रखे अभी आगे की तरह ते इड़े इड़ी में स्टार्टिंग में कुछ भी नहीं था यानि के दो तीन केस्थ तै आर ला नह प्राकिशितान पर जा जा-ज्पान वह या किसी भी मुल्क में इस सोच रहे हैं कि अगले सारों से पॉस्पोर्ण करते हैं काफी यह नकिसान भी है लेकिन ऐस्तियात लाजमी है अपने ढ़ाने प्जाने है ऑपने प्यारों की जिए जाने बचानी है और अगर अभी इतियात नही जो आप एंडियोजि़ Virginie तो आप हर काम लनेकिन मसला ये है कि दूसरे के लिए काम करना किई हमारे ऐसे भाई हैं यहां पर जो आज कल जिनके पाक काम नहीं है कई हमारे ऐसे भाई हैं जो यहां पर पुलिटिक स्टेप पे आए आट-एट मीने से फारी है तो बुरा वक्त किसी पे भी आ सकता है लेकि ठीक है हम जाती तोर प पाकिस्तान की कम्मुनिटी है अगर थोड़ दोड़ पैसे भी कर रहे हैं 16,000 मांद बन जाते हैं ठीक है ना हर को यह खुमाता है हर माशालला हर किसी के रहे तो इससे हम यानि यह जब जपान में रहने वाले किसी भी फर्द की जो है हम है भी कर सकते हैं पाकिस्तान में जिस हास्पिटल है उसके हर बैट के साथ वैंटिलिटर लगा है तो बाहराल जो भी है लेकिन यह के मेरा ख्याले कि अब वक्त है कि हम लोग तो मैंने तो आप मैंने इस तरह हाफிसाभ है हमने इस वसक पाकिस्तान के लिए अपने आपको वक्त कर दी है तो हमारी कोशिचिश य जाती है, उनकी किस तरह हैल्ब कीजए, आज हमारा मकसद ही ही था कि हम इस टॉपिक पे बात करें, और फिर यह आई ओपनी है, जो जो पाकिस्तानी के साथ केस हुआ है, वो बहन ने कितने पाकिस्तानी के साथ मिला होगा, उसकी क्या हिस्ट्री एक कहा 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 होगा, तो कुछ दिनों के लिए अपने घरों में रहें क्योंकि एक इत्याद बड़ी लाजमी है हम लोग भी तकरिबन मेहल हफते डेट बाद हम लोग इतना भाहर एक्सपोज हुए हम भी अपने साथ अपने घरों के बच्चों या जपानी है को बने जब से का है हम लोग कोशिए यह क अभी इतनी हलाकते नहीं होगी जिसता जीफाण ने कडि़ें के इसना जर्मिन मी क्या रहे हैं इंशरिस वाला इंशच में इत्ली में हो इस तरह पाकिस्तान में भी इसस्टम नहीं है जबाद Drive चान में इंशफार खरि किया है और बगारों के ऐपने अको आपको हो गया फिर वो टिशू गाइब हो गया लेकिन बड़ी अच्छी तक्रीके से फिर वो हकूमत ने जब उन्हें समझाया तो वो समझ गया अब हर चीज मैसर है मास्क पेमन ने जनाब आम स्टोर पे पबंदी लगा दी बेचने के लिए क्योंकि वो हस्पिटल को सप्लाई हो ग करेंगे कितने मास्क हो सकते हैं पाकिस्ता किसी भी मुलक से हो सकते हैं जपान में हो सकते हैं हमारे साथ राब्ता करें हम मास्क लेंगे जपान में भी अपनी पाकिस्तानी कम्योंटी की तरफ से जपानियों के भी देंगे और अपने मुलक में भी बेजेंगे ये भी लाज के लिए काम करना है और आपने देखा है कि ये इस करोना ने पूरी दुनिया को अपने मुलक के लिए कर दिया और बंदा अपने मुलक का सोच रहा है हमने भी अपने मुलक का सोचना है पाकिस्तानियों का सोचना है यहां भी अगर किसी को ये एक पाकिस्तानी को हो गए अगर किसी ऐसे बंदे को हो जाए जिसकी फैमली हो तो कितनी परेशनी होगी हमें इस वक्तिद होना है और मिलकल काम करना है कि ऐसे किसी पर ऐसा वक्त आजए तो हमने उसकी हेल्प करनी है और इसी तरह साथ साथ पाकिस्तान को भी अब हमारी जरूरत है ओवर्शीज पाकिस्तानी सब हम मिलके जपान में रहने सब मिलके उनके लिए भी भी अब सोचेंगे और हम इन्शाला जो भी आपस में बैठेंगे सारे दोस्त जो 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 चीज उनको वहां चाहेगी हम जल्दी कोशिश करेंगे यहां से उनको कंटेनर बरके बेजें पाकिस भी कहीं पर भी रहते हैं जपान में बहुत जरूरत हो किसी चीज झीज की और हमारे पास कुछ भी ना हो करने के लिए तो इस लिए कि आने वала वाले हं आवीस हम व्कियार बड़ा जरूरी है आपको पता है कि जपान ने यानि कि चाइना और जपान क्यों बच गए क्योंकि इनके पास सर्माया था इन्हों ने अपनी पूरी महिशे जो है वो इसे करोने से लड़ने में लगा दी तो इसलिए हम लोग तो जानिके 16,000 कम्यूनिटी है कम से कम हमारे प फंडिंग से जो पाकिस्तान के लिए कुछ अच्छा कर सकें तो इसमें यही है कि इसे मद्देने सार रखें और ऐसे अफराद जो मुक्तरिफ शहरों में जो तोयामा में हैं आईची नगोया में है या जो भी है प्लीज जो जो यह काम कर सकते हैं जो इंटच रह सकते हैं प्लीज मेरबानी करके हमें मैसेज करें हम उसे वर्टस अफ गुरूब बनाएंगे एमर्जनसी पाकिस्तान जिपान के नाम से उसमें हम एड़ करेंगे और हम वहां से हमें टेली जो अपडेट करेंगे अगर कोई ऐसा शखस जिसे किसी वज़ा से जरूरत पड़ जाती है तो उसे हम इस फंड से जो है उसकी हेलप आउट करेंगे। अब जिस कॉम्पनी की मैं बात कर रहा हूं वहां पर पाकिस्तान की आर्मी और दीगर गोवर्मेंट के कुछ आदारों की तरफ से फून आये उसको उसने वेंटी लेटर पहले यमन या दीगर मुलक के लोग ले गें यहां से तो इन्शालला हम ने उसको आज भी फून बरहल कोई इस तरह का सवाल तो नहीं है लेकिन यह है कि अगर आपको आप में आपके पास कोई अच्छा मश्वरा वह भी हमें दें ताकि हम लोग ऐसा नहों के इंडिविजियली हम लोग यह इस काम में पढ़ गए हैं यह कोई हम पे रहे हो जाता है बाद रहां तो कोशि और ज०िन्तान में जितने ज्यादा लोग रहे हैं उन्हें पता होना चाहिए बलकर जो भी अकाउंट्स hellay रहा होंगे जो भी पैसे आए एगे हमारी कोशिश हो Uhrगी होगी कि जो हो है उसे आपकर चाहिश अंप अपडेश्ट पेर मेरे पीच्छ हैं लेकिन जब ये अल्ला ताला की तरफ से जिमेदारी लगती ही इंसान पे अल्ला ने उनको यागे लाना होता है जिन्पे अल्ला जिमेदारी लगाता है और आप लोग सारे मिलकी हम सब मिलके मुश्कलात आएंगी लेकिन हम साथ में मिलके काम करना है वक्त है हमारे बच्चे माशाईला सेकंड जेनरेशन ट्रट जेनरेशन है उन्ने भी तो सिक्षाना है कि यार पाकिस्तानी कम्यूंटी के कुछ लोगों ने कुछ यह इस तरह के काम किये थे तो हो सकता है कि हमारे पैसों से किसी जैपनी की हल्प जाए जिसे पाकिस्तान का न कि आपने भी देख तो लिये जब हलाकि हो पाकिसानी से इंडियन थे. इंक बिल्गुम्ण उनके एकाउंट में कहां कहां से पैसे ना में ये पता है ना आपको पता है. यनिकि, मैं ने के वह तेखा जी उनको सामने इंडियन पहले बंगालीं के पास गी हैं उन्हों ने उनको ना कर दी है अभी उस वक्त अहलात भी ऐसे चारे थे इंडियन मुसल्मान हमें अर बात पे हमारा मज़ाग उडाते थे वहां पे नहीं हमें आप लोगों की जूरत नहीं है लेकिन जब हमने अपने पाकिस्तानी बाई उसे बात की उन्होंने का कोई बात नहीं यार हम इनकी मदद करेंगी और मैंने देखा है कि वाकिए इन में पाकिस्तानीों में अल्ला रभ अज़त ने जो अज़ूस लिए सल्माते हैं मौमन मौमन का बाई है और वो हमें पाकिस् हमेशां मदद सब से आगे होते हैं ये दूसी में से आगे हैं आगे हैं वो जैपनिज कहता है येशाशी सिगीर है प्रखेंगा करो देखिगा तुम लोगों में ऐसा बंदा मैं पूरी दुनिया में देख जब लड़ते हो तो पिर तो दूसी तरह लेकिन जब जो तुम लोगो नरम दिल जितने कोई भी नहीं है और हमने आप सब ने देखा मसाजिज भी बनाई है मसाजिज के साथ साथ हमने कम्यूनिटी भी बनानी है आपके सामने है साथ की दूसरी कम्यूनिटी तरकी करती जा रही है और हम वहां के वहां खड़े हैं तो हमें चाहिए हमें ये सोचना चाहिए हमारी नसल बड़ी होती जा रही है कितनी प्राबलम आ रही है तो हमें अब ये कठा होना चाहिए अर दूसी कम्यूनिटी जो आपने लिए कुछ ना कुछ मैं बंगालियों के मिसाल देता हूँ ये सामने ही मिसातो पारक है पांच सो फैमिली ये कठी थी एक जगा पांच सो का मतलब है 1000 मियां भी और बचे 2000 आएं और 2000 फैमिली एक पारक में बैठके खाड़ी है और हम कहां पर खड़े हैं के नाम हमें भी क्या चाहिए कि नाम इस तरह का आगे आएं और आपस में मिल बैठके अपने लिया अगए अगने आइंदा हमारी अपनी नसल के लिए سوچ لیں اور مل بیٹھ کے کام کریں اور ابھی تو وقت ہی ایسا ہے کہ ہم پاکستانی بن جائیں بات. بلکل. پاکستانی بن جائیں گے تو اپنے ملک کے لیے بھی کریں گو. یہاں بھی آپ دیکھیں ایک ایک کرونا میں آج ہوا پاکستانی. اس کا پتا چلا ہے. کسی کو بھی ادھر ہو جائے تو کیا پرابلم آگی? پوری فیملی تباہ ہو جائے گی. اس لیے ہم ایسا ایک ہمیں ایسا ایک بنا لینی چاہیے کہ نہ ہمیں اس کو کمیونٹی جس میں ہم ایک دوسرے کی مدد کر سکیں. یہ نہیں ہم نے سوچنا یہ کس شہر کیا ہے. کس صبح کیا ہے. یہ کس پارٹی کیا ہے. یہ چیز کو ہم نے پیچھے رکھنا ہے. دیکھر پاکستانی بن کے ہم نے ہمیشہ جب بھی کوئی ان کو فون آتا ہے یا مجھے آتا ہے. میں نے کبھی نہیں اس سے پوچھا تم کیا ہو? کس پارٹی سے ہو? کیا ہو? کس صبح کی ہو? ہم تو جا کے پہلے کام کرتے ہیں بس. یہ سوچنا ہے ہم نے اور جب آپ کو کسی طرف سے فون آتا ہے کبھی کبھی ہم بھی تھاک جاتے ہیں یار کس چکر میں پڑے ہیں لوگ. آپ کو پتا ہے اچھے کام میں لوگ کے نام ہیں. مسیبتیں بھی دیتے ہیں. پریشانی بھی دیتے ہیں. لیکن جب کسی طرح پھر آج صبح کل کے فون لوگوں کے آ رہے تھے وزڈ ویزے کی وجہ سے ہم پریشان ہیں. میں نے فوراں رابطہ کیا بیسی سے امیگیشن ہم صبح صبح کی. دیگر دیکھیں معاملہ. یہ ہوشی ہوتی ہے جب کام ہو جائے انسان کا. تو ہم ہم نہیں سوچنا ہوتا. وزڈ ویزے ہلے تو ہم جانتے بھی نہیں کون لوگ ہیں. لیکن ان کا کام ہو گیا ہے. تو اسی طرح ہم چاہتے ہیں کہ نام ہے کسی کے کسی کام. وہ آج ہم نے چلے جانا ہے. اچھے بندے نے بھی چلے جانا ہے. بورے بندے نے چلے جانا ہے. آپ کو اچھے الفاظوں میں یاد رکھیں. آپ سب کا تعاون چاہیے. اکیلا کچھ نہیں ہوتا. آپ ساتھ ہیں. تو سب کچھ ہوگا انشاءاللہ. اور پاکستان کے جنڈے کے لیے آپ نے کرنا ہے. تو انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم اس میں کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. اور اسے جو ان سے زیادہ زیادہ شیئر کریں پلیس اس ویڈیو کو. اور جن لوگوں کے پاس جو ہے خاص طور پر جو جو پان میں رہنے والے ہیں ان سے الطماظ ہے. کہ اس ویڈیو کو آپ شیئر کریں. اور جو ہم لوگوں نے یہاں پہ آکاؤنٹ نمبر دی ہے. وہ ڈاکھانے کا آکاؤنٹ ہے. تو آپ پلیس میرمانی کر کے کس کا آکاؤنٹ ہے. کیا ہے. تو پلیس اسے تھوڑا دیر کے لیے جو ان سے پاکستان کے لیے سوچیں. اور پاکستان کے لیے آپ ہمارے لیے نہیں کرنا. آپ نے پاکستان کے لیے کرنا ہے. اور ہم نے بھی آگے پاکستان کے لیے اسے کرنا ہے. بلکہ پاکستانیوں کے لیے کرنا ہے. تو اس لیے برائے میربانی. آہ آہ درخواست یہی ہے کہ اسے ویڈیو کو زیادہ زیادہ شیئر کریں. لوگوں کو بتائیں. ویئرنیس دیں. اور اس کے بعد میں ہم لوگ پاکستان کی تھوڑی سی بات کریں گے. پاکستان کو جو اس وقت جو کرنا وائرس کے جو لوگ باہر نکر رہے ہیں. تو اس لیے آہ جو لوگ والنٹیری اپنا نام دینا چاہتے ہیں. کوئی تویامہ سے ہے. کوئی نگویا سے ہے. کوئی کئی سے بھی ہے. آہ نگانوں سے ہے. تو پلیس جہاں پہ کمیونٹی زیادہ ہے. ایک ایک بندہ جو ہے وہاں سے اپنا نام دے. ہم لیے ایک گروپ بنا لیتے ہیں. آٹومیٹک. اور اس گروپ کو جو ہے ہم لوگ جپان ایمرجنسی پاکستانی کمیونٹی جپان ایمرجنسی گروپ بنائیں گے. جس کے اندر وہاں کے جو علاقے کی صورتحال ہوگی اس کے اس سے بھی آگئی رہی گی. اور جو ضرورت مند ہوں گے وہ بھی آہ آپ وہاں سے بتائیں گے. تو ہم ان کے مدد کرنے کے قابل ہوں گے. تو باقی راہ کے پاکستان کی جو صورتحال ہے وہ بھی بڑی گمبیر ہے. آہ سندھ میں لوگ ڈاؤن ہے. باقی علاقوں میں منع کیا جا رہا ہے کہ گھروں سے باہر نہ نکلیں. تو اس وقت جو سب سے جو احتیاط ہے وہ یہی ہے کہ اپنے گھروں میں رہیں. آہ اور زیادہ زیادہ جو جو آہ میڈیکل ایڈوائزری ہے. اس کو فالو کریں. جپان نے بھی آہ اسی طرح مقابلہ کیا یا. کہ یہاں پہ کوئی لوگ ڈاؤن نہیں ہوا. یہاں پہ صرف حکائدوں میں جہاں پہ کیسز زیادہ ہو رہے تھے. انہوں نے صرف امیجنسی لگائی اور امیجنسی اٹھا لی کرنا ہے. کیونکہ حالات بہتر ہو گئے تھے. یہ وہی کام ہے جو اللہ کے نبی نے فرمایا تاؤن کی بماری میں اس شہر سے ادھر سفر نہیں کرنا اور اس کو یہ نہیں کرنا اور جزام کی بماری کے مطلب بتایا ہوا ہے کہ اس بندے کے ایک تیر جتنے فاصلے تک اس سے دور رہنا ہے. اور اس سے ایسے بھاگ ہوئے جیسے شیر سے آپ بھاگتے ہو. اس کا مطلب یہ ہی ہوتا ہے اتیاد کرنی ہے آپ نے. آپ نے اللہ پہ توقع اللہ کے رحمت کی امید رکھنی ہے لیکن آپ نے اتیاد کرنی ہے. اگر آپ اتیاد نہیں کریں گے تو آپ اس کو نقصان کریں گے. اپنا آپ دوسروں کا بھی نقصان کریں گے. اتیاد لازمی ہے. اتیاد نہیں کریں گے تو آپ کا ستیناس سب کا ستیناس ہو جائے گا. اس لیے آپ سے ریکویسٹ ہے اللہ پہ توقع رکھنے. اللہ سے رحمت کی امید مانگنی ہے لیکن اس کے ساتھ آپ نے اتحاد کرنی ہے. वहां गौर्मिंट आप पाकिस्तान आपको जो बता रही है उस पर अमल करें. और जापनिस गौर्मिंट जो आपको कहा रही है, इस पर भी अमल करें. उस पर और आपको वैसे भी पता चल गए सब किस तरह इताद करने हैं, उसी तरह हजूम ना करें यानि कोई एक बंदा चले जाए या कोई ऐसा ले ले हम लोग हमारे जो दुमाने में होते थे एलेक्शन होते थे रक्षे के ओपर स्पीकल आगया अनॉस्मेंट वहरा कर देते थे कि भी फलां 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 तो इस तरह इस तरह काम हो सकते हैं काफी वालन्टि तो हम लोग कोशिश करेंगे कि हर दूसरे या तीसे दिन जो है कोई ऐसी एक्टिविट हो तो हम लोग लाइव कर लेंगे या वीडियो अपने साथियों से मसे तौम लोगों से बात करूंगा जो दिगर कैनों में साथ पर बाप भी सबसे बात करें इंशालला सारे तावन पहले भी करते हैं और इंशालला करेंगे भी एक इंडियन को तावन का दो दो सो मान चार चार सो मान चला गया उनको तो हम अपनी कम्यूनिटी के लिए क्यों नहीं करेंगे इंशालला अपनी कम्यूनिटी के लिए भी लाजमी करेंगे तो आप साब का तावन दरकार होगा तो इन्शालला फिर चार-पाइं दिन बाद आप जिस तरह टाइम राख लेंगर इसके बाद फिर इन्शालला लाइवाएं तो बकिए है कि मेरी दर्खास्त है कि इस वीडियो को जो है जाज़ा शेयर करें और लोगों को बताएं अवेरनेस दें और आप तुमाम जो उनसा है इतियात करें हैं अपने हाथ धोते रहें हाथ ना मलाएं हम लोग भी मैं भी हाविशा हमसा गया है तो मैंने भी इस तरह जो है इनसे हाथ मलाया बलकि आज हम लोग मैं तो खास्तों रिजबरस थी मुझे मिलाया नहीं गया था लेकिन इमत्यास साब से स्पेशल प्रमिशन लेकि जो है मैं वहाँ पर आज गया और किकर मैंने कवरिज भी करनी होती है तो वहाँ पर भी हर किसी को यही यानि जो हाथ मुलाने आता तो उससे हाथ नहीं मिलाया बलकि अमबेस्टर साब से भी हाथ न के लिए वेंटी लेटर पे रहने से बितर है कि आप घर में रहेंगे तो इसलिए इतिहात जो है बड़े लाजमी है तो इसके साथ ही हाफिज आपका बहुत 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 शुक्रिया टाइम देने का हमारे इतने ही भाई है जैसे शिदाद बेलम साब भी मेहर जपान में है वो भी तावन देशा है उन से भी कहेंगे बुलकर हमारी टीम के मेंबर बने जो लोग आगे आते हैं जिने तस्वीरे डगाने का शौग है उन लिए पेस्बूक नराज है उन से तो नहीं कर पा रहा है लेकर यह शेयर किया अपने पेज पे अबी शेयर नहीं किया अब बेगाया है और फ्र बारफ यह है कि इसे ज्याएदा शेयर करें और आपके पास कोई मगर मश्वरा हो तो जरू रोर दे हम लोग उस पर आमल करें अपना जो इर्दगिर जो लोग हैं हमका ख्याल करें अपना भी ख्याल करें और किसी भी एमर्जनसी की सूरत में जो नसे हम मैं हाफ़ज चाहब का नंबर भी और मेरा नंबर भी है और जो भी लोग है जो इस टीम में जो एमर्जनसी ग्रूप है उसमें होगे उन सब के कम्यूनिटी आज हमने करोना का मरीज आज पता चला है तो उसके बाद वाकिशीरियस होगी है आप सब लोगों ने इतियात करनी है और दीगर जो पाकिस्टानी है जिस तरह हकीम साहब है हुरम साहब है या दीगर अच्छे लोग हैं जो लोग कम्यूनिटी को साथ-साहब की बड़ी अच्छे होती है बड़ी आगई होती है परेशान रहते हैं वो लोग जो कम्यूनिटी अपने लिए तो आरबंदा परेशान है हम उन लोगों के से मश्रवी करेंगे उन लोगों के पास भी जाएंगे जो कम्यूनिटी के लिए हमेशा परेशान रहते हैं उनको भी साथ लेकि उन से मश्वे के साथ चलेंगे आप साथ की तावन की जरूरत है तमाम दोस्ट जो पूरे जपान में पूरी पूरे जपान जिस तोयमा से निगाता तक जहां भी रहते हैं तमाम मिल के हम कोशे करेंगे आप साथ मिलके और काउंट भी हमने अशा प्राइवट दिया है जिसमें आप हमारे साथ तावन करेंगे तो आपका वो डेटा सारा आपको देते जाएंगे तो इन्शालला आपका तावन ने देखिए पाकिसान जिनदाबाद पाकिसान पाइंदाबाद अल्लाह अल्लाह